हेलो साथियों, वेलकम टू pvrstudy। बच्चों, जैसा कि आपको पता है, प्रत्येक शाम को 6 बजे से इस समय आप कक्षा 9 की मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं। एक्सरसाइज 13.2 चल रहा है और क्वेश्चन नंबर 8 9 तक आपने पढ़ लिया है। आज 10 और 11 दो क्वेश्चन और होगा, उसके बाद ये खत्म हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में मैं आपको दिखाऊंगा। हिंदी में आपको दिख रहा है पढ़ लीजिए, इंग्लिश में मैं पढ़ के सुना दे रहा हूं। हिंदी वाला आप पढ़ लीजिए, स्क्रीन पर आपको बड़ा बड़ा दिख रहा है। क्वेश्चन है, in the given figure you see the frame of a lamp shade. मतलब दिए गए चित्र में आप एक लैंप शेड देख रहे हैं। It is to be covered with a decorative cloth, मतलब एक सजावटी कपड़े से कवर किया जाना है। ठीक है, कह रहा था frame has a base diameter of 20 centimetre and height of 30 centimetre. A margin of 2.5 centimeter is to be given for cloth is required for covering the lampshade. मतलब समझो कुल मिला के कह क्या रहा है। अ, हिंदी में तो आप पढ़ ही रहे हो। ये देखो एक लैंप शेड है, ऐसे कुछ है। हम्म, कह रहा है इसे एक कपड़े से ढकना है। ठीक है, मान लो मैंने एक कपड़ा लिया और इस कपड़े से क्या किया, इसको कवर किया, लेकिन ये मत सोचो कि इसको ऊपर से ऐसे उड़ा देना है, नहीं, इसको ऊपर से नहीं उड़ाना, इसको ऐसे ढकना है, ऐसे। ये देख रहे हो व्हाइट कपड़ा भी है, व्हाइट ये भी, इसलिए आपको थोड़ा कम मजा आ रही होगी। आ, एक मिनट रुको, मैं कुछ दूसरा दिखाता हूं। देखो ये अब थोड़ा अंतर आपको समझ में आएगा, ये व्हाइट है, ये अलग है। इसको क्या करना है, इसे ढकना है बाबू, समझो यहाँ पे। तो ऐसे क्या करेंगे, इसको ढकेंगे तो ये देखो ढक तो गया चारों तरफ से, लेकिन ऊपर साइड अभी खुला है, हा? और इसी तरह से नीचे भी खुला होगा। वैसे कपड़ा काफी बड़ा है इसलिए नीचे नहीं खुला, लेकिन नीचे भी इस तरह से ही खुला है, मतलब बगल बगल ही ढका है। तो क्या करना है, हमें नीचे भी ढक देना है। किधर, नीचे साइड का और ऊपर का भी। तो कह रहा है इसको ढकने के लिए ढाई ढाई सेंटीमीटर का अतिरिक्त कपड़ा भी छोड़ा जाना है। फिर लैंप सेट को ढकने के लिए कुल कितना कपड़ा लगेगा, इसमें दिया है कि आधार का जो फ्रेम है 20 सेंटीमीटर है और इसकी जो ऊंचाई है वो 30 सेंटीमीटर है। आधार का फ्रेम मतलब ये, ये 20 सेंटीमीटर है, ये 20 सेंटीमीटर है और ये जो है वो 30 सेंटीमीटर है। देखो बहुत ही सिंपल है बाबू, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, कहने की पढ़ने की कोई बात नहीं है। हाँ पढ़ लोगे ना, देखो सुनो फिर, बहुत ही सिंपल है। देखो करना क्या है, समझो। लिखिए दिया है, फटाफट लिखो, दिया है, गिवन, जो जो दिया है यहां पे लिख लीजिए।
दिया है। आ, देखो डी दिया है बाबू ट्वेंटी सेंटीमीटर, यहाँ से हम कह सकते हैं कि आर टेन सेंटीमीटर दिया है, इसमें कुछ करना है नहीं भाई, डी का आधा हो जाएगा। हाइट दी गई है आपको, क्या दिया है भैया, हाइट दिया गया थर्टी सेंटीमीटर, लेकिन ये हाइट रियल वाली नहीं है, वास्तव में रियल वाली काहे को नहीं है, देखो मैं बताता हूँ, ये क्वेश्चन मैं हटा रहा हूँ, ध्यान देना। देखो बाबू यहाँ पे समझो, ये लैंप कुछ इस तरह से है जो मैं अभी दिखाया था, कुछ वैसे वो भी था, ऐसे है ना, समझना। तो ये तो आपका क्या है, थर्टी है, ये आपका थर्टी है ना, लेकिन कह रहा था क्वेश्चन में कि ढाई ढाई सेंटीमीटर अतिरिक्त कपड़ा छोड़ा जाना है। अभी क्वेश्चन दिखाऊंगा, सुन लेना। वो ढाई सेंटीमीटर यहाँ है कहीं, इधर साइड इधर साइड, जो इसको ढकेगा, इधर भी ढाई सेंटीमीटर, तभी तो पूरा ढकेगा, नहीं तो ये बगल बगल ढक जाएगा, इधर ही ढकेगा ही नहीं। जैसे अभी मैं दिखाया था ऊपर से नहीं ढक रहा था। तो इस तरह से जब टोटल हाइट निकालोगे बबुआ तो ये थर्टी फाइव हो जाएगी, याद रखना, क्योंकि ढाई इधर बढ़ रहा, ढाई इधर बढ़ रहा, पांच बढ़ जाएगा ना, तो टोटल रियल में जो हाइट होगी वो क्या होगी, हाइट क्या होगी टोटल रियल में, ये थर्टी प्लस फाइव सेंटीमीटर, इसे डीटीएल में लिख लो, समझ में आएगा, जिससे कि इक्वल थर्टी फाइव सेंटीमीटर, ये रियल में हाइट है। ठीक है, बात पक्की, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। अब क्या करना है, हाँ इसमें एक चीज आप लिख सकते हो सिंपल में, यम मतलब मार्जिन 2.5 सेंटीमीटर। जो हिंदी वाले हैं, हिंदी वाले भी एच आई जे एम ही लिखते हैं, वो लोग हिंदी में इसको नहीं लिखेंगे, लिखेंगे तो इसको इंग्लिश में ना। तो मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बता रहा हूं, एक बार फिर से सुन लो। कह रहा नीचे मोड़ने के लिए दोनों ओर ढाई सेंटीमीटर अतिरिक्त कपड़ा भी छोड़ा जाना है, देख लो पढ़ लो। मोड़ने के लिए अतिरिक्त कपड़ा का मतलब मार्जिन उसी को बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, ओके, बात पक्की। तो टोटल निकालने के लिए क्या करोगे, देखो बाबू बहुत आसान है। टोटल अगर हमें निकालना है तो हमें सिलेंडर आकार वाला जो है उसका कर्व सरफेस एरिया निकाल लीजिए सी एस ए, और नीचे जो ये आपको दिख रहा है और ये ऊपर इसका निकाल लेंगे। लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन कुछ नहीं, चलो निकालो फटाफट, लिखो, एक ही बार में लगा दो बस हो जाएगा सिलेंडर वाला ही। सी एस ए, या फिर हिंदी में लिख लो पृष्ठीय क्षेत्रफल, हाँ? लैंप शेड का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, चलो लगाओ लगाओ लगाओ, हो गया, लिखो क्या होगा, टू पाई आर एच।
हाँ? टू पाई आर एच रख दीजिए, मान रख दीजिए टू और पाई का मान बाईस बटा सात। ये लो, आर आर का मान कितना है रेडियस टेन, एच का मान थर्टी फाइव, सात पचे पैंतीस, ये हो जाएगा चौवालीस, ये हो जाएगा पचास, गुणा कर लो बाबू पाँच चौका बीस, पाँच चौका बीस, दो बाईस सेंटीमीटर, क्या स्क्वायर ना? क्यों भाई स्क्वायर तो आएगा क्योंकि ये क्षेत्रफल था कर्व सरफेस एरिया, यानी 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर का कपड़ा लगेगा उस लैम्प सेट को ढकने के लिए। आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, फटाफट जल्दी करिए, बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला क्वेश्चन पे बढ़े आगे। बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, उसके पहले ये इंफॉर्मेशन बहुत ध्यान से देखिए। 25 जून 2022 से सभी बोर्ड परीक्षाओं की जो क्लासें हैं नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, वो pvrstudy 3.0 चैनल पर चलेंगी। आपको दिख रहा है स्क्रीन पर ये नाम है चैनल 3.0 स्कूल, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी गई होगी, यूट्यूब पे सर्च करके भी आज ही सब्सक्राइब कर लेना, जिससे 25 तारीख से आपको pvrstudy इलाहाबाद पर क्लास ना मिले तो ये ना कहो कि नहीं चल रही, बंद हो गई। ठीक है, अब देखिए ये स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 11 आ चुका है, लेकिन इसको पढ़ने के लिए आपको है ये देखना है, क्या ये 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 आया, ये देखना है, ये क्या है आप कहोगे, बस इसी का काम है क्वेश्चन नंबर 11 में। क्वेश्चन पढ़ लीजिए फिर मैं इसके बारे में बताऊंगा। यही वो चीज है जिसके बारे में 11 में बात कर रहा है। क्वेश्चन पढ़ो और सुनो और समझो। कह किसी विद्यालय के विद्यार्थियों से एक आधार वाले बेलनाकार कलमदानों को गत्ते से बनाने और सजाने की प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए कहा गया है। मतलब किसी विद्यालय के विद्यार्थी जो है उनमें एक आधार वाले बेलनाकार कलमदान का मतलब वही जो पेन रखने वाला है, समझ रहे हो, कलमदान का मतलब यही जो पेन रखने वाला आपको दिख रहा है, इसी को बनाने के लिए प्रतियोगिता में कह रहा है भाग लेने के लिए कहा गया है। कलमदान मतलब इसे इंग्लिश में कार्डबोर्ड बोलते हैं। हाँ कार्डबोर्ड ही बोलते हैं ना इंग्लिश में, ठीक है। तो चलो आगे देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन में। कह रहा है प्रत्येक कलमदान को तीन सेंटीमीटर त्रिज्या, यानी इसकी जो रेडियस है थ्री सेंटीमीटर और हाइट टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का होना चाहिए था। विद्यालय को इसके प्रतियोगियों को गत्ता देना था। यदि इसमें कुल पैंतीस प्रतियोगी थे तो विद्यालय को कितना गत्ता खरीदना पड़ेगा? बताओ भाई, सिंपल है, लिख लो जो जो दिया है पहले, फटाफट लिखो, लिखो दिया है। देखो बच्चों इसमें ज्यादा कुछ तो दिया नहीं है, एरिया दिया है मीन्स रेडियस दिया है, और क्या दिया है, हाइट दिया है, दो चीज मैंने लिख लिया। आ, लाइट थोड़ा ज्यादा बंद करो एक। अब इसमें आपको समझना है, समझना है कि करना क्या है। देखो सिंपल है, सिंपल का है, कह रहा है कि कलमदान को बनाना है, एक बार ध्यान से फिर से देख लेना। आ, मैं आपको बता दे रहा हूँ, देखो दिख रहा है ना। कलमदान का मतलब साथियों मेरे पास में यहाँ पर कुछ है, मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट रुको। देखिए बिल्कुल मैं वही ले आया जो आपको चाहिए था, है ना। इसमें क्या करना है बच्चों, ऐसे ऐसे पेन रखना है। वैसे तो इसमें वो पानी पिया है आनंद, इसलिए मैं इसमें पेन नहीं डालूँगा फिलहाल, लेकिन आप समझ लो ऐसे क्या करना है, इसको बनाना है, इसमें पेन रखनी है। ओके, मैं पेन पकड़ा हूँ, इसमें टच नहीं कराया हूँ, ये झूठा है। हाँ, तो अब करना क्या है, सुनो, करना क्या है, इसको बनाना है तो नीचे बनेगा गत्ता लगेगा, अगल बगल लगेगा, ऊपर तो नहीं लगेगा ना। इसमें ढांकने वाली बात नहीं हो रही कि कलम रख के ढक्कन बंद करना है, है ना। तो हमें क्या करना है, जो बेलनाकार भाग है इसका एरिया फाइंड करना है, और जो नीचे आधार है उसमें भी गत्ता लगेगा, उसका भी फाइंड करना है। तो नीचे क्या है, ये आधार वृत्ताकार है, गोला गोला है कि नहीं, बोलो, गोलाकार है कि अर्धगोला है, कैसे है बताओ मुझे जल्दी से। नीचे गोलाकार इतना गत्ता लगेगा तो गत्ता गोला के आकार में थोड़ी लगेगा, गत्ता लगेगा तो सीधा सीधा नीचे लगेगा ना, सीधा सीधा लग गया ढक गया, भाई ये गत्ता सीधा सीधा ऊपर लग गया ये ढक गया, तो वृत्ताकार ही लगेगा ना, एक प्रकार से वृत्त मानेंगे ना। तो आप लगाओगे इसमें बेलन वाला जो सूत्र होता है वो लगाओगे और एक वृत्त का क्षेत्रफल का लगा दोगे, बस हो गया फाइनल। लिखो एरिया ऑफ कार्डबोर्ड, या फिर हिंदी में लिख लीजिए कलमदान का कुल क्षेत्रफल बराबर, कलमदान का कुल क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश वाले लिखेंगे area of cardboard equal area of cylinder plus area of bottom, या फिर ब्रैकेट में लिख लेना areaofcircle. ठीक है, समझ रहे हो ना। हिंदी वाले लिखेंगे कलमदान का क्षेत्रफल बराबर बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल प्लस कलमदान के निचले भाग का क्षेत्रफल, ब्रैकेट में लिखना, लिख लेना वृत्त का क्षेत्रफल। ठीक है, लिख लिए, चलो मान रख दो फटाफट। देखो बच्चों, बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल यानी बेलन का मीन्स सिलेंडर का जो आप निकालोगे तो एक प्रकार से सी एस ए बोल सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, two pi R H of cylinder, और ये पाई आर स्क्वायर सर्कल वाला हो जाएगा, नीचे वाला। सारे मान पुट कर दीजिए, टू इंटू पाई, पाई का मान twenty two upon seven, R यानी रेडियस थ्री, और हाइट, हाइट कितना दिया था टेन पॉइंट फाइव ना, रख दो, plus twenty two upon seven into three का स्क्वायर। ओके, हल कर लीजिए, सात से इसे काट देंगे तो सात एक कम सात पॉइंट पाँच, वन पॉइंट फाइव आएगा। बोलो, हम्म, क्लियर। इनका गुणा करोगे बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस का तीन से गुणा करोगे तो तीन चौक बारह, तीन चौक बारह एक तेरह, सही जा रहा है ना, एक सौ बत्तीस ना, इंटू वन पॉइंट फाइव और प्लस ये आपका हो जाएगा नौ हो जाएगा। हम्म क्यों भाई, थ्री का स्क्वायर नौ हो जाएगा, नौ का इसमें गुणा करोगे एक सौ अट्ठानवे आएगा, one ninety eight upon seven. इनका गुणा कर लो, वन नाइनटी एट ये भी आएगा लगभग, करके देखो पंद्रह दूना तीस, करके दिखा देता हूं, देख लो पंद्रह दूना तीस का जीरो हासिल आया तीन, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन अड़तालीस, हासिल चार, पंद्रह कम पंद्रह चार उन्नीस, एक अंक पर पॉइंट था बेटा, एक अंक पे पॉइंट लग गया और प्लस ये आपका one nine eight upon seven. Comment के चक्कर में ना पड़ो, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, लेकिन तुम शांत रहो तब क्लास के बाद में पूछना, सब बताऊंगा। चलो डन। अब क्या करोगे, क्रॉस मल्टीपल कर लो, नीचे सात है बराबर बराबर है, ऊपर का देखो बराबर लग रहा है, नीचे बराबर नहीं है, हर बराबर कर लो, इतना तो हल कर लोगे ना कि नहीं, करके देखो पंद्रह सौ चौरासी आएगा। भाई भिन्न हल करना जानते हो ना, इसको हटा दो दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं, अब तो जोड़ लोगे ना, पंद्रह सौ चौरासी बटा सात आएगा। फाइनल में इसको हम जोड़ के यहाँ लिख सकते हैं पंद्रह सौ चौरासी बटा सात, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आ गया क्या, एक कलमदान का टोटल एरिया आ गया, यानी एक कलमदान के लिए पंद्रह सौ सतासी बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर गत्ता देना पड़ता। लेकिन वहां पर बात हो रही थी प्रतियोगी कितने थे भैया, एक एक ठोर एक एक लेंगे ना, प्रतियोगियों की संख्या हमें लगता है ज्यादा थी, पैंतीस वैतीस थी। फिर से देख लो पैंतीस प्रतियोगी थे, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव कंपटीटर थे ना इसमें, देख लो क्वेश्चन में है ना। तो क्या करेंगे, ये एक का आ गया, अब लिख लो पैंतीस के लिए, लिखो फटाफट लिखो, कहीं लिखो, चलो लिखो, इसको नोट कर लो फिर मैं मिटाऊं, स्क्रीनशॉट लो जल्दी, बहुत जल्दी करो, बहुत जल्दी करो, फास्ट नोट कर लो, बस हो गया। पैंतीस कलमदानों के लिए आवश्यक गत्ता थर्टी फाइव से इसको मल्टीपल कर दोगे, इसको काट दो, पांच आएगा, पांच से गुणा कर लो, पांच चौक बीस, पांच अठे चालीस, दो बयालीस, पचम पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, पाँच एकम पाँच दो सात। ओके, तो यहाँ लिख लो, ये आ गया क्या आंसर, सेंटीमीटर स्क्वायर में फाइनल आंसर हो गया। किसी को कोई डाउट बताओ, नहीं ना? इस तरह से आपका बच्चों 13.2 खत्म हुआ। हमने आपको 11 में से 8 क्वेश्चन करवा दिए, सिर्फ 3 क्वेश्चन होमवर्क दिया है, उनको कर लीजिएगा, नहीं आएगा कमेंट करिएगा। मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, कमेंट के चक्कर में बिल्कुल परेशान ना रहे, लेकिन पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। क्लास खत्म होने के बाद आप नीचे कमेंट करोगे मैं सब बताऊंगा, लेकिन क्लास पहले खत्म हो जाने दो, पहले पढ़ाने दो। स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया स्क्रीनशॉट, जल्दी करो फास्ट, वीडियो को रोक करके तुरंत स्क्रीनशॉट ले लिया करो, देर ना किया करो। एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको फिर से याद दिला दूं, 25 तारीख से आपकी CLASS9th और टेंथ की बेटा इस चैनल पे चलेंगी, इसे जा करके आज ही तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, देर मत करिए, जिससे कि आप आराम से पढ़ पाएं, फिर ये ना कहें कि क्लास काहे नहीं चल रही। ठीक है, इसे कर लीजिएगा जा करके, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर PVRstudy 3.0 school search कर सकते हो, मिल जाएगा। 15,000 बच्चे जुड़े हैं नाइन टेंथ के। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, दिल की गहराइयों से thank you. अगला चैप्टर कल अगली क्लास में शाम को 6 बजे PVRstudy Allahabad चैनल पर और PVRstudy 3.0 चैनल पर यह क्लास आप सुबह 8 बजे देख सकते हो।